हेलो फ्रेंड नमस्कार मैं रूपम और आज है योग दिवस तो योग दिवस के अफसर पर मैं आप लोगों से यही कहना चाहती हूं सबसे पहले आप मेरे प्यारे प्यारे गार्डन के फ्लावर देख लीचे कितने अच्छे मोसरोच के फ्लावरिंग हो रही है यह एक छोट अचस्पर ऊंडना तो जरूर करें ख्यान के लिए योग आशा करने के लिए या योगा करें तो उससे हमारे हमारे हमारा सबThe Southern रहता है तानवन बहुत ही अच्छा सौस्तर रहता है तो स्वहत्त रहने के लिए में एक्सर्स करना ही पढ़एगा और आजकल इतने दूसीत परदोशन के कारण सिहत सब के खराब रहते हैं तो योगा जरूर करें फ्रेंड सभी से मैं ये कहना चाहती हूँ कि अपने स्वास्त पर ध्यान दे अच्छे से स्वास्त कोमेंटन करके रखें और एक्सेसाइज थोड़ा बहुत जरूर करें मैं भी अपने गार्डन में इसी तरह के योगा जरूर करती हूँ जब टाइम मुझे मिलता है मैं करती हूँ और इसी गार्डन में बहुत ही अच्छा लगता है और पेड़ पौधा भी जरूर लगाएं नहीं ज़्यादा लगाएं थोड़ा ही लगाएं लेकिन लगाएं जरूर उससे हम लोगों को जितने भी दूसी थावा होते हैं ये पेड़ पौधा हमें कितनी अच्छी हवा वो उससे क्लियर करके देते हैं बहुत ही अच्छा लगता है मुझे उतना ज़्यादा भूलनी तो होता नहीं है फ्रेंड लेकिन फिर भी मैं मुझे जो भी आया मैं आप लोगों को कह रही हूँ तो जिस तरह की तरीके से हम अपने सेहत पे ध्यान देते हैं उसी तरीके से अगर हम जैसे गाड़नर का काम करते हैं जिस तरह का काम करते हैं उसकी केर हम जरूर करते हैं तो आज मैं आप लोगों को बताने वाली हूँ कि मैं अपने प्लांट में कौन सा इसे हलदी रखने के लिए कौन सा फटिलाजर बनाऊंगी मिक्स फटिलाजर तो जरूर चलिए मेरे वीडियो को जरूर देखिए गा और मेरे चैनल पर नियूँ है तो सब्सक्राइब कर दीजेगा बेल एकन प्रेश जरूर करिएगा फ्रेंड तक कि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे दिखिए मेरी फ्लाबरिंग की ब्लूमिंग कितनी प्यारी हो रही है और यही सारे फ्लाबर देख देख के अतने प्यारे अच्छे लगते हैं किरता नोट fist अब मैं पहल सुबह सुबह अपने गॉर्डन में ही चोटा सा टैरिस्ट गार्डन है करने यहीं पहलती हूं कहिं बाहर जाती हैं इस छट पर ही अपने फुलों को भी देख लेती हूं और इनकी केर भी कर लेती हूं को चलिए मैं आपको फर्टिलाजर दिखाने वाली हूं कि अ खेशेम गेंसे पहले मैने ये वर्मी कमपोस्ट लिया है देखे इस तरीके से मैंने ले लिया आप इसमें वर्मी कम्पोष्ट के जगा पर सरसोखली ले सकते हैं मेरे पास यह दोने मेंसे कुछ भी नहीं था तो मैंने वर्मी कम्पोष्ट ही लिया है और ऐसे भी बरसात में सरसो खली यूज नहीं करना चाहिए क्योंकि फंगस बरसात के जैसे फंगस पकड़ लेगा प्लांट में तो मैंने वर्मी कंपोस्ट लिया है दिखिए और इसी में मैं मिलाने वाली हूं नीम की खली जैसे मैंने तीन प्लेट ये लिया है तो इसका एक भाग मैं मिलाओंगी 100 ग्राम के करीब 200 ग्राम के करीब देना है तो मैं थोड़ा सा ही क्वेंटिटी मिला रही हूं देखिए 100 ग्राम के करीब मैं मिलाओंगी नीम खली और 100 ग्राम के करीब मैं बोन मिल भी दूँगी इसमें हड्यों का चूड़ा जिसे बोलते हैं यह हो गया उसके बाद देखिए यह मेरे स्पून है इससे मैं 50 ग्राम के करीब पुटास दूँगी थोड़ा सा देखिए यह यह चैनल फटीज फटीलाइजर है और देखिए यह एक समस्वाट मैं इसमें 50 ग्राम के करीब एक संवाट भी दे रही हूं देखिए प्लांट में लाइट पत्ते जैसे ग्रीन लाइट हो जाते हैं कर्ल हो जाते हैं तो उसे यह ठीक करता है और इसमें मैंने बैलेंस फटीलाजर भी मैं देने वाली हूं यह थे बैलेंस फटीलाजर मैं इस में 10 26 देने वाली हूं देखिए यह मेरा बैलेंस फटीलाजर 10 26 जबेश विदेखिए फृट्स मैं इसमें देने वाली आप इसे अ मैंसरी तरह के प्लांट में इसे दूँँए यह पीचास करीब आभी से देदें देखें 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 थोड़ा सा और लेना होगा से अकल नेरा है सही से कुछ अटक गया है देखें देखें इतना को इंट्री मैंने इसका लिया दस चबिस चबिस का इसके बाद देखें मैंने साफ इंजिसाइट पॉडर भी डालूंगी थोड़ा सा देखें अटुए अ कि अरे प्लांट को अडिकम पोष्ट हमारे प्लांट में डीकम पोष्ट होके मिट्टी में डीकम पोष्ट होकर कि ये स्लो रिलीज फटिलाइजर है और बहुत एच्छा ये फंगल इंफ्टें को भी बचाता है और यह 10-26 हमारे प्लांट में बहुत अच्छा निट्रिशन देता है प्लांट को तो आप इसका इस्तमाल जरूर करें यह जाबा के प्लांट में मैं देने वाली हूं आप इसी तरह मैं रोज के प्लांट के लिए भी फटिलाजर आपको जल्द ही उसका वीडियो लेके आन देखे थोड़ा सा और डालूंगी देखे और यह देखे सुपर फासपोर्ट है मेरा इसे भी मैं डालूंगी 50 ग्राम से कुछ ज्यादा यह रूट्स को हल्दी बनाता है और रूट्स में भी कितने तरह के रूट्स को सभी को यह मेन इस्टेम होता है रूट्स में बहुत तरह के भी रूट्स होते हैं सभी को यह बहुत अच्छा हल्दी बनाता है और उनके ग्रोध में मदद करता है इसको कोई प्रोब्लम नहीं आने देता है थोड़ा सा और में लूंगी इसमें इसलिए को एंटिटी आप अच्छी बनाए ताकि सभी तरह के प्लांट में आप तो यह बहुत अच्छा मतलब प्लांट में नुटिशन देता है में विट एक्ष्ट करता है दिखिए सभी तरह के फूल फल सभी तरह के प्लांट में आप इसको दे सकते हैं यह लिक्विट फॉर्म में है तो मैं इसको देऊंगी देखिए तो देखिए फ्रेंट्स मैं सिवी एक्ष्ट भी देने वाली हूं इसमें मेरे पास ग्रेंवल नहीं था तो मैं लिक्विट को ही मिलाने वाली हूं थोड़ा से मैंने 10-15 बूंद के करीब मैंने इसमें मिला दिया है देखिए और इस तरह मैं सभी को मिलाने वाली हूं दिखिए इस तरह के से आप सभी अगर चाहे तो इसको डबे में बंद करके भी रख सकते हैं इसको बंद करके अच्छे से बढ़ियें से ढ़कर लगा बंद करके रखें फिलाल मैं तो इतना कॉंटिटी बना रही हूं कि इससे में टे दूंगी तो देखिए सबीपो सी को में मिला लेती हूं अच्छे तरीकस से the बहुत ही अच्छा यह फटिलाजर है और आप अपने प्लांट में जरूर से जरूर दें देखिए थोड़े थोड़े ज़ड़े से को एसे तो हम यह तो यह तो तो यह से जो गटली है वो चूरा बन जाएंगे इसका लिए इस तरीके से यहां देखिए तो आप सबीको मिला और मैं अपने प्लांट में दिखाती हूँ कैसे प्लांट में देने वाली हूँ इसको तो देखे फ्रेंट्स यह मेरा जाबा का प्लांट है जो कि मैंने कटिंग से त्यार करा था देखे कितनी हल्दी ग्रोथ हुए है देखे और इसकी मैं इस तरह से गुड़ाई कर देखे इस तरीके से आप उड़ाई कर दें थोड़े से प्लांट के और अभी हमारे हां बहुत अच्छा बारिस हो रहा है अभी भी मौसम देखे बारिस कहीं किया हुआ है बादल देखे गेरे हुए है और देखे मैंने यह एक मुठी लिया है जो कि वटिलाजर अभी मैंन ने बनाया था और इस तरह से आप डाल दें बहुत यह ची फ्लावरिंग करेगा देखे फ्रेंड इस तरीके से मिट्टी में अपना से इस तरह से मिला दे देखे और थोड़े से में इधर यहां भी दिखे मेरा जाबा का प्लांट है मैं इसमें भी देने वाली हूँ देख देखे ये मेरा पिंग कलर का है और मैं देखे एक मुठे के करीब मैंने डाला और इसके गुड़ाई कर दूंगी इस तरीके से आप मिट्टी में मिला दें कि बहुत ही अच्छा यह हमारे प्लांट को हल्दी बनाएगा जैसे हम लोग हल्दी रहते हैं उसी तरह यह हमारे प्लांट को हल्दी बनाएगा और अच्छे फ्लावरिंग देगा देखे कितने हल्दी प्लांट है मेरे देखे कितनी अच्छे फ्लावरिंग हो रही है है ता किसे मेरे जावा के प्लान्ट में कलिया आई हुई है देखे हां heavy मैं कर दूंँगी थोड़ी चिए मैं हमारे बार इस रेगलर रोज हो रही है तो वह पासकीमफ मुझे पानी देने का जूरत है नहीं क्योंकि मोश्चर बना हुआ है और बारिस में तो पानी हम लोग देने सकते हैं मिट्टी खुद गिली रहती है तो इसी तरह मैं सारे प्लांट में अपना ये फेटिलाजर दे दूंगी और बहुत ही अच्छा ये हल्दी रखेगा मारे को तो फ्रेंड्स देखिए इस तरह सारे प्लांट में आप भी अपने प्लांट में जरूर डाले और भरपूर मातरा में फ्लावरिंग ले और तो फ्रेंड्स देखिए बस इतना ही